देखे ग्रामी न्यूज यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अब आपको जल्द ही ट्रेनों में शॉपिंग करने का मौका मिलेगा और ट्रेन में सफर करें पैसेंजर का ट्रेन में सफर करने का मज़ा दुगना हो जाएगा पैसेंजर को सफर करने के दोरान जरुरत का समान खरीदने के लिए ट्रेन से बाहर नहीं जाना पड़ेगा इसके पीछी का कारण है कि पैसेंजर जल्द ही ट्रेन में शॉपिंग कर सकेंगे वैसे आपको बता दें कि रेलवे ने मुंबाय डिवीजन से इस सुविधा को शुरू कर दिया है इसमें शताबदी जैसी वी आईपी ट्रेनों को शामिल किया गया है NCR CPRO गौरव कृष्ण बंसल ने बताया कि ट्रेल के तौर पर रेलवे ने ये सेवा शुरू कर दी है जो कि पैसेंजर के फीडबेक के बाद अन्नी जोन में शुरू की जाएगी उन्होंने बताया कि ट्रेल सफल रहा तो कानपूर शताबदी समेट वी आईपी ट्रेनों में शौपिंग कार्ट से पैसेंजर समान खरी सकेंगे रेलवे अधिकारों के मताबिक रेलवे ने इस सेवा को मुंबई एहमदाबा शताबदी से शुरू किया है इसमें ब्यूटी प्रोडेक्ट, डोमेस्टिक वाफ फिटनेस से जुड़े प्रोडेक्स की बिक्री की जाएगी ट्रेन में सफर के दोरान पैसेंजर सिफ इसमें जुड़े प्रोडेक्ट ही खरी सकेंगे रेल बोड अधिकारी मुंबई डिविजन की तरफ से 16 प्रमुक ट्रेनों में शॉपिंग कार्ड से सामगरी बेशने के लिए एक कंपनी को अनुमती दे दी गई है इसके बदले में रेलवे कंपनी से 3 करोर सरसर लाग रुपे लेगा अधिकारीयों के मुताबिक इस सेवा का जहां एक तरफ पैसेंजर को लाब मिलेगा वहीं इसे रेलवे की आर्थिक सिदी भी मजबूत हो जाएगी इसे रेलवे पैसेंजर से जुड़े अन्ने सुविदा को भी बढ़ाया जा सकेगा डेल्वे अधिकारियों के मताबिक VIP ट्रेनों में शॉपिंग कार्ड के प्रडेक्ट बेशने की अनुमती देने से पहले डेल्वे ने कमपनी से एक समझोता भी किया है इसके तहर कमपनी शॉपिंग कार्ड से सुबा आठ बजे से राट में नौ बजे तक ही समान बेश सकेगी इसके बाद पैसेंजर को ये सुविदा नहीं मिलेगी शॉपिंग कार्ड के पास दो सेल्समेन भी उपस्तिर रहेंगे जो की कमपनी की ड्रेस वा आईडी कार्ड के साथ रहेंगे फिलांकली बस इतना ही आप बने रहें ये ग्रामी न्यूस के साथ